बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुश्किल वक्त में हमेशा दुआ मांगा करो, क्योंकि जहाँ इंसान का हौसला ख़त्म होता है, वहाँ से अल्लाह पाक की रहमत शुरू होती है। खूबसूरत चेहरा भी बूढ़ा हो जाता है, पुरकशिश जिस्म भी एक दिन ढल जाता है, लेकिन एक अच्छा इंसान हमेशा अच्छा ही रहता है। हम नौकरी की के लालच में बहुत सारी किताबें पढ़ लेते हैं, लेकिन जन्नत के लालच में कुरान करीम नहीं पढ़ते। याद रखो, तुम अल्लाह से अपनी हैसियत के मुताबिक मांगते हो, पर वो तुमको अपनी शान के मुताबिक नवाजता है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया, मेरी बेटी मेरे जिगर का टुकड़ा है। दुनिया के वो वाहिद लीडर जिन्होंने तिरसठ साल उम्र पाई और ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोला, बेशक वो हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं। सर झुकाने की खूबसूरती भी कमाल की होती है, सजदा ज़मीन पर करो तो दुआएं आसमान तक जाती हैं। जब तुम्हारा दिल किसी के गले लगकर रोने को चाहे तो कुरान को गले लगा लेना। हर चीज़ का वक्त मुकर्रर है, वरना दुआ तो कभी भी रद्द नहीं होती। अच्छे लोगों से भी गलतियाँ हो जाती है, इसका मतलब ये नहीं कि वो बुरे हो गए हैं, बल्कि उसका मतलब ये है कि वो भी इंसान हैं।